नमस्कार, जन्वार टाइम से मैं श्वेतांक रिश्ना, आईए आपको मिलवाते हैं प्रयाग राज की वरिष्ट को वित्री श्रीमती जया मुहन जी से, वे अपना एक बालगीत रस्तुत करेंगी धन्यवास श्रीतांक जी, गर्मी है बच्चों और गर्मी में सारे बच्चे परेशान हैं देखिए गर्मी में क्या-क्या समझ नहीं आते हैं मैं आपको इस बालगीत के द्वारा बता रहे हूँ सूरा चाचा गर्मी, सूरा चाचा गुस्से में इतना क्यूं गर्माते हो हम सबको गर्मी के कारण पसी ना छुडवाते हो हम सबको गर्मी के कारण पसी ना छुडवाते हो दिन भर एसी पंखे में घर में दुखके रहते हैं छुट्टी में भी हम कहीं नहीं खेलने जाते हैं खर बुजे तर बुजे खाते कुलफी आईस्क्रीम चट कर जाते ठंडी लसी सर्वत कोला ठंडी लसी सर्वत कोला पीकर हमनी प्यास बुजाते सूरज चाचा क्यों इतना तुम गर्मा जाते कैसी लगी बच्चों अच्छी लगी न अब चलिए मैं आपको पतंग की एक कविता सुना रही हूं पतंग बुढाना आपको अच्छा लगता ना कैसे लगाते हैं दोरी वे बांचे न तो चलिए पतंग पर एक कविता सुनाती हूं उड़ी उड़ी रे पतंग मेरी उड़ी रे बंद डोरी के साथ होके हवापे सवा देखो देखो रे पतंग मेरी उड़ी रे उड़ी रे पतंग मेरी उड़ी रे नीली पीली लाल हरी देरु पतंगे उड़े रही नीली पीली लाल हरी देरु पतंगे उड़े रही कटी कटी रही पतंगे पीली कटी रही चली बाद लोके पार होके हवा पे सवा देखो देखो पतंग मेरी उड़ी रही जट से मैंने पतंग उतारी जट से मैंने पतंग उतारी काट न दे कोई पतंग हमारी बच्ची बच्ची रे पतंग मेरी बच्ची रे बच्ची बच्ची रे पतंग मेरी बच्ची रे चली बाद लोके पार होके हवा पे सवा उड़ी उड़ी रे पतंग मेरी उड़ी रे उड़ी उड़ी रे पतंग मेरी उड़ी रे थेंग्यू बच्चों